गणपति बप्पा मोरिया, मंगल मूर्ति Morya. Hello friends, welcome to my channel जय माता दी। इस वीडियो में आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गणेश चतुर्थी की सरल पूजा विधि। गणेश चतुर्थी का पर्व भादौ माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। इस दिन चांद को देखना वर्जित माना जाता है। गणेश चतुर्थी का यह पर्व पूरे दस दिन तक चलता है। पूजा के लिए सबसे पहले हम एक चौकी लगाएंगे भगवान को आसन देने के लिए, जिस पर हम लाल या पीला वस्त्र बिछाएंगे। अब हम भगवान को आसन देने के लिए थोड़े से अक्षत रखेंगे और थोड़ी सी दूब घास रखेंगे, क्योंकि भगवान गणेश को दूब घास अत्यधिक प्रिय है। तो जितनी भी ज़्यादा हो सके आप भगवान गणेश की पूजा में दूब घास का अधिक से अधिक प्रयोग करें। तो मैंने भगवान गणेश को चावल का और दूब घास का आसन दे दिया है। मैंने भगवान गणेश की छोटी सी मूर्ति ली है, आप बड़ी मूर्ति ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आपको गणेश चतुर्थी की पूजा के लिए भगवान गणेश की बड़ी मूर्ति ही लेनी है। यदि आपकी गणेश भगवान की बड़ी मूर्ति लाने की सामर्थ्य नहीं है तो आप छोटी गणेश भगवान की मूर्ति लाकर भी भगवान गणेश की अपने घर में स्थापना कर सकते हैं। पूजा प्रारंभ करने से पहले हम दीपक प्रज्वलित कर लेंगे और पूजा के लिए हम कलश तैयार करेंगे। आप कलश पीतल का, मिट्टी का या फिर तांबे का ले सकते हैं। कलश पर आपको मौली बांधनी है और एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। स्वास्तिक का चिन्ह प्रत्येक पूजा में बहुत ही शुभ माना जाता है और कलश में सभी देवी देवताओं का हम आवाहन करते हैं, इसलिए किसी भी पूजा में कलश की स्थापना की जाती है। अब हम कलश में एक बतासा, एक हल्दी की गांठ, एक सुपारी, एक सिक्का, एक पुष्प और थोड़े से अक्षत डाल देंगे। साथ ही थोड़ी सी दूब घास भी हमें कलश में अवश्य डालनी है। अब हम पांच आम के पत्ते लेंगे, इनको हम कलश के मुख पर रख देंगे। उसके बाद हम एक नारियल लेंगे, नारियल को हम लाल कपड़े से लपेटकर मौली बांध देंगे और कलश के ऊपर स्थापित कर देंगे। अब हम थोड़े से अक्षत का आसन दे करके कलश की स्थापना करेंगे। आप कलश को आसन देने के लिए अक्षत से अष्टदल कमल भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको आम के पत्ते ना मिले कलश के लिए तो आप पान के पत्ते भी कलश में लगा सकते हैं। अब हम दो पान के पत्ते लेंगे और इन पर सुपारी के रूप में रिद्धि सिद्धि की स्थापना करेंगे। बहुत सी जगह मिट्टी की रिद्धि सिद्धि गणेश जी के साथ आती हैं। यदि आपके पास रिद्धि सिद्धि ना हो तो आप इस तरह से सुपारी से रिद्धि सिद्धि की स्थापना कर सकते हैं। साथ ही हमें गणेश जी की छोटी मूर्ति लेनी है जिसकी आप घर पर प्रतिदिन पूजा करते हों। इनका हम पंचामृत से अभिषेक कर देंगे। बाद में ये गणेश जी की मूर्ति हम अपने मंदिर में रख लेंगे और जो हमने मिट्टी के गणेश जी की स्थापना की है उनका हम विसर्जन कर देंगे। मान लीजिए अगर आपके पास छोटी गणेश जी की मूर्ति नहीं है तो आप सुपारी के रूप में भी गणेश जी की स्थापना कर सकते हैं। हमने गणेश जी को पंचामृत से स्नान करा दिया है। अब इस पंचामृत को हम पूरे परिवार में प्रसाद के रूप में बांट देंगे।
अब हम सभी भगवान को गंगा जल से स्नान करा देंगे। उसके बाद हम भगवान गणेश का कुमकुम से, पीले चंदन से और हल्दी से तिलक कर देंगे। भगवान गणेश को हल्दी के साथ साथ कुमकुम बहुत प्रिय है। साथ ही साथ हम रिद्धि सिद्धि का भी पूजन करते जाएंगे कुमकुम से और हल्दी से। पूजन करते हुए आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि रिद्धि सिद्धि हिलेना। अब हम भगवान गणेश को धूप घास अर्पित करेंगे, एक सुपारी, एक हल्दी की गांठ अर्पित करेंगे। जो भी पुष्प हों आपके पास, गेंदा के, गुलाब के, वो आप भगवान गणेश को अर्पित करते हैं। साथ ही साथ हम रिद्धि सिद्धि को भी पुष्प अर्पित कर देंगे। आप अपने घर में गणेश जी की स्थापना 2 दिन के लिए, 3 दिन, 5 दिन, 7 दिन या पूरे 10 दिन के लिए कर सकते हैं। यदि आपके पास टाइम नहीं है तो आप 1.5 दिन के लिए भी भगवान गणेश की स्थापना अपने घर में कर सकते हैं। अब थोड़ी सी हल्दी लगा करके हमने भगवान गणेश को जनेऊ अर्पित कर दिया है। वस्त्र रूपी मौली हम अर्पित कर देंगे। पहले हम रिद्धि सिद्धि को अर्पित करेंगे, उसके बाद हम भगवान गणेश को भी वस्त्र रूपी मौली अर्पित कर देंगे। गणेश चतुर्थी की पूजा में गुलाल अबीर का प्रयोग किया जाता है, तो हम थोड़ी सी गुलाल अबीर भगवान गणेश को लगा देंगे। बाद में परिवार के सभी सदस्य थोड़ा-थोड़ा गुलाल लगा लेंगे। यदि आपके यहाँ पूजा में मोहल्ला पड़ोस से भी कोई लोग आते हैं तो उनको भी आप गुलाल लगाने के लिए दे देंगे। पूजा में हमने गणेश जी को दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे भी अर्पित कर दिए हैं। हमें गणेश जी के साथ साथ कलश का और दीपक का भी पूजन करना है, क्योंकि कलश में हम सभी देवी देवताओं का आवाहन करते हैं और दीपक के रूप में अग्निदेव हमारी पूजा के साक्षी होते हैं। अब हम भगवान गणेश को भोग लगाएंगे। भोग के लिए आपने जो भी मिठाई, फल, मेवा लिया है उसे हम भगवान गणेश के सामने रख देंगे। भगवान गणेश की पूजा अर्चना करने से सारे विघ्न बाधाएं आपके जीवन की नष्ट होती हैं। भगवान गणेश के साथ साथ जब रिद्धि सिद्धि हमारे घर में आती हैं तो हमारे घर में सुख, शांति और संपत्ति भी आती है। अब हम भगवान गणेश को एक पान का भोग लगाएंगे, जिस पर हम इलायची रखेंगे, 2 लौंग रखेंगे, एक सुपारी और एक बतासा रखेंगे। अब ये पान हम भगवान गणेश को अर्पित कर देंगे। अब जो हमने भगवान गणेश की छोटी सी मूर्ति विराजित की है उसका भी हमें प्रतिदिन पूजन करना है। तिलक लगाएंगे, अच्छा चढ़ाएंगे, पुष्प चढ़ाएंगे और धूप घास भी चढ़ा देंगे। अब हम भगवान गणेश को धूप दीप दिखाएंगे। चाहे जितने दिन के लिए आप भगवान गणेश की स्थापना अपने घर में करें, दोनों टाइम आपको भगवान की आरती करनी है, भोग लगाना है। और यदि आप भोजन बिना प्याज लहसुन का बना रहे हैं तो आप उसका भी भोग भगवान को प्रतिदिन लगा सकते हैं।
गणेश स्थापना वाले दिन भगवान गणेश जी के नाम से हवन किया जाता है। इस हवन को आप चाहें तो प्रतिदिन कर सकते हैं। यदि आप प्रतिदिन ना करना चाहें तो जिस दिन आपने भगवान गणेश की अपने घर में स्थापना की है उस दिन आपको यह हवन अवश्य करना चाहिए। हवन में आप भगवान गणेश के नाम से 5, 7, 11, 21, 108 इस तरह से आहुतियाँ अपनी सामर्थ्य के अनुसार दे सकते हैं। यदि आपने गणेश चतुर्थी वाले दिन भगवान गणेश की स्थापना अपने घर में नहीं की है तो आपके पास जो भी गणेश भगवान हैं जिनकी आप प्रतिदिन सेवा करते हैं, आप उनकी विशेष सेवा उन दिनों में कर सकते हैं। जैसे आप दोनों टाइम भगवान गणेश को भोग लगाइए, उनके नाम से प्रतिदिन हवन कीजिएगा, दोनों टाइम आरती कीजिएगा। भोग में हमने जो भी मिठाई रखी है उन सभी का थोड़ा-थोड़ा भोग हम अग्नि में अर्पित कर देंगे, क्योंकि अग्नि के द्वारा ही भगवान हमारे भोग को ग्रहण करते हैं। और हवन की आरती हम सबसे पहले भगवान को देंगे, उसके बाद हम स्वयं लेंगे और परिवार के सभी सदस्यों को हम आरती दे देंगे। अब हम भगवान गणेश की आरती करेंगे। आप कपूर आरती कर सकते हैं या फिर आप घी के दीपक से भी आरती कर सकते हैं। इसके बाद हम दीपक की अग्नि को शांत करेंगे, भगवान को आरती देंगे और हम स्वयं आरती लेंगे और परिवार के सभी सदस्यों को हम फिर से आरती देंगे। यदि आप गणेश चतुर्थी का व्रत रखते हैं तो इस दिन आपको गणेश चौथ व्रत कथा अवश्य पढ़नी चाहिए। इसके लिए आप हाथ में पुष्प और कुछ अक्षत ले लें और गणेश चौथ व्रत की कथा पढ़ें। बाद में ये पुष्प और अक्षत हम भगवान गणेश के चरणों में अर्पित कर देंगे। अब हम भगवान गणेश के चरण छूकर उनसे आशीर्वाद लेंगे और पूजा में यदि कोई कमी रह गई है, कुछ हमसे पूजा में गलती हो गई है, उसके लिए हम भगवान से क्षमा प्रार्थना मांगेंगे। फ्रेंड्स, भगवान गणेश को मोदक अति प्रिय है। यदि आप मोदक का भोग लगा सकते हैं भगवान को तो इन दिनों में आप भगवान गणेश को मोदक का भोग अवश्य लगाएं। मेरे पास मोदक की व्यवस्था नहीं हो पाई है, इसलिए मैंने भगवान गणेश को मोदक का भोग नहीं लगाया है। गणेश चतुर्थी की पूजा सामग्री क्या है, इसका भी वीडियो चैनल पर आ चुका है, वहां से जाकर के आप वह वीडियो देख सकते हैं। लिंक आपको ऊपर आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरा गणेश चतुर्थी का ये छोटा सा सरल सा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आप मेरे चैनल Poonam ki aastha पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। कमेंट्स बॉक्स में गणपति बप्पा मोरया अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स। गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया।